khushi fashion hindi चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि टेलरिंग से जुड़ी सारी अपडेट आपको मिलती रहे।
हेलो गाइस, नमस्कार। khushi fashion hindi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम सीखेंगे यहाँ पर आगे बेल्ट, पीछे इलास्टिक और साइड में जिप लगाते हैं और ये जो पैंट है वो कैसे कटिंग होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर कपड़ा हमने बिछा लिया है, ये डबल में हमने बिछाया है और ये जो भाग है यहाँ से पहले स्ट्रेट हम कटिंग कर लेंगे। तो ये जो पैंट होता है उसमें सबसे पहले हम फ्रंट साइड है वो कटिंग करते हैं। तो यहाँ पर ये वाला जो भाग है खुला वाला वो हमारी तरफ हम रखेंगे और यहाँ पर एक हल्का मार्किंग कर लेंगे। तो वो जो मार्किंग हमने किया है वो इसलिए किया है कि वहाँ पर किनारी होती है तो वो जो है वो उस सही नहीं रहती है तो वो निकालनी पड़ती है, इसलिए वहाँ पर हमने मार्किंग कर लिया। अब हम यहाँ पर जो कमर है इसका मार्किंग कर लेते हैं। तो कमर यहाँ पर हमारी साढ़े पैंतीस इंच है तो पौने नौ इंच यहाँ पर और एक इंच टक्स का और यहाँ पर सिलाई के लिए हल्का सा एक मार्किंग कर लेंगे। तो ये हिसाब से यहाँ पर हम कमर का मार्किंग करते हैं। यहाँ पर एक इंच का बेल्ट आएगा तो बेल्ट का यहाँ पर छोड़ देते हैं और इसके जो हिप्स है वो चालीस इंच है तो इसका चौथा भाग यानी कि दस इंच पे यहाँ पर हम क्रोच के लिए मार्किंग करेंगे। तो ये हिसाब से हम यहाँ पर क्रोच का मार्किंग करते हैं। तो दस इंच पे मार्किंग किया। अब हम थाई जो है वो सत्ताईस इंच की है, यानी कि यहाँ पर साढ़े तेरह साढ़े तेरह कंप्लीट होना चाहिए। और अंदर की तरफ एक मार्किंग करेंगे डेढ़ दो इंच जितना, वहाँ से हम क्रोच का जो पार्ट है वो कटिंग करेंगे। और यहाँ पर हम अब नी की लेंथ लेंगे तो नी इसकी जो है वो ट्वेंटी टू पर है और इसकी जो टोटल लेंथ है वो थर्टी सिक्स पर है। तो वो सारे मार्किंग हम यहाँ पर कर लेंगे। तो ये मार्किंग होने के बाद यहाँ पर क्रोच का जो मार्किंग है वो यहाँ पर राउंड कर शेप दे देंगे क्रोच के हिसाब से। और यहाँ पर ये वाला जो है वो यहाँ से मेजरमेंट कर लेंगे तो चौदह इंच आ रहा है। तो यहाँ पर हम सात इंच पर इसका जो हाफ होता है वो करेंगे। तो इसका जो मिडिल का मार्किंग है वो हम इस तरीके से निकालते हैं। तो सात इंच पर यहाँ पर हम कंटिन्यू मार्किंग करेंगे तो इसका जो मिडिल का मार्किंग है वो परफेक्ट हो जाएगा। तो ये जो मार्किंग है वो यहाँ पर हम मिडिल का करते हैं। तो ये जो नी है इसकी वो सोलह इंच है तो यहाँ पर हम आठ इंच पर मार्किंग करेंगे। मिडल में रख के दोनों तरफ चार चार इंच और यहाँ पर भी इसी तरीके से इसकी जो बॉटम है वो छः इंच की है तो मिडल पर तीन रखेंगे और दोनों तरफ मार्किंग कर लेंगे, यानी कि छः इंच की बॉटम है वो एक तरफ होगी और दूसरी तरफ छः, यानी कि बारह इंच की बॉटम रेडी हो जाएगी। तो ये सारे के सारे मार्किंग हमने लगा ली है। अब ये सारे के सारे जो मार्किंग है वो हम मिला लेंगे। तो ये हिसाब से ये जो शेप पट्टी है वो हमें चाहिए मार्किंग मिलाने के लिए। अगर हमारे पास शेप पट्टी नहीं है तो हम हमारे हिसाब से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर शेप पट्टी है तो बहुत ही अच्छा होगा। और अब यहाँ पर परफेक्ट राउंड शेप देने के लिए इस तरीके से करेंगे और यहाँ पर ये जो शेप पट्टी है वो इस तरीके से रखेंगे तो परफेक्ट इसका जो राउंड है वो शेप में बैठ जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग करेंगे तो ये आगे का जो पार्ट है वो एकदम रेडी है। तो यहाँ से आगे का जो पार्ट है वो हम कट कर लेंगे। तो ये आगे का पार्ट कट हो गया है। अब हम बैक साइड कटिंग करेंगे। तो ये बैक साइड का कपड़ा हमने इसी तरीके से बिछा लिया है और अब ये जो यहाँ पर मार्किंग है वो यहाँ से बराबर रखना है और यहाँ से बड़ा रखना है। तो ये जो क्रोच वाला हिस्सा है वहाँ से हम थोड़ा सा बड़ा रखेंगे। तो यहाँ पर ये जो क्रोच का मार्किंग है वो फ्रंट में है, वहीं पे हम मिला लेंगे और यहाँ पर ढाई इंच जितना बड़ा रखेंगे बैक साइड। तो ये जो क्रोच जहाँ से है वहाँ से बैक साइड का जो पीछे वाला हिस्सा है वो ढाई इंच या तीन इंच हम बड़ा रखते हैं। तो अगर मेजरमेंट बड़ा है तो तीन इंच भी रख सकते हैं। तो साइड से बराबर रखना है और यहाँ से हम मार्किंग करेंगे तो दो इंच दो इंच लूज रखेंगे पूरा, यानी कि सिलाई का जो हमने आगे के हिस्से में नहीं छोड़ा था वो सारा का सारा इस यहाँ पर एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर ये दो इंच है वो हम हमने मार्किंग कर लिया है और यहाँ से अब हम क्रॉच के लिए मार्किंग करेंगे और राउंड शेप दे देंगे। और अब यह साइड वाला हिस्सा है वहाँ पर हम दो दो इंच पर मार्किंग करेंगे। तो ये जब दो इंच हम बड़ा रखेंगे तो दो इंच पर ये मार्किंग करते हैं।
तो ये हिसाब से सारा मार्किंग हमें कर लेना है और उसके बाद कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर ये जो मार्किंग है वो भी बॉटम फोल्ड करने के लिए वो भी हमें कर लेना है। तो यहाँ से अब हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हम कटिंग कर इस तरीके से कर लेंगे और कटिंग हो जाने के बाद ये जो पैंट है वो कटिंग एकदम रेडी है। तो ये था आज का हमारा वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।